Hare Krishna sir. Sir मैं आपकी नवंबर ट्वेंटी टू की स्टूडेंट हूँ। सर आपके आपके टीचिंग के बारे में जितना बोले उतना ही कम रहेगा क्योंकि सर जब मैंने आपसे फ़र्स्ट टाइम इनकम टैक्स पढ़ा, सर सैलरी जैसा इतना बड़ा चैप्टर वो भी छोटे छोटे पार्ट्स में जब आपने उसको डिवाइड किया तो सर ऐसा लग रहा था कि सैलरी में कुछ है ही नहीं। बाकी सर सब कुछ आपकी टीचिंग की वजह से, आपके चार्ट्स की वजह से माइंड में यहाँ फिट हो गया था। और sir GST my god GST sir seriously GST was my favourite subject because of you क्योंकि सर आपने जितने भी सेक्शंस लर्न कराए थे वो सब अभी तक भी मुँह ज़ुबानी दिमाग में फिट है। एग्ज़ाम के बाद मैंने एक भी दिन अपनी नोटबुक ओपन करके नहीं देखी, लेकिन फिर भी सब कुछ मुझे अब तक लर्न है जस्ट बिकॉज़ ऑफ़ यू. और सर एग्ज़ाम में ऐसा कुछ भी नहीं था जो आपने ना कराया हो और हम ना कर पाए। सर जब क्वेश्चन आया एग्ज़ाम में तो जीएसटी में या इनकम टैक्स में जो भी आपने चार्ट्स बनवाए हुए थे वो सब आँखों के सामने आ रहे थे और ऐसा लग रहा था कि ये तो मैंने पढ़ा हुआ है। And sir I was feeling like ये भी पढ़ा है यार, ये भी पढ़ा है। और सर वो जो क्वेश्चन आता है ट्वेंटी मार्क्स का इनकम टैक्स में, वो आपने कराया था और आपने बोला था कि इस बार इसके आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है और सर वही क्वेश्चन पेपर में आया। टीडीएस के सेक्शंस जो आपने कराए थे वही सब पेपर में आए। और सर जब जीएसटी में पेपर लिखते टाइम बाकी सारे चार्ट्स आप जो बार बार तेज़ तेज़ वो आपकी जो साउंड होता है एकदम हाई नोट पे जाते हो, वो सब कानों में गूंज रही थी और सारे चार्ट्स आँखों के सामने आ रहे थे और पेन अपने आप ही चल रहा था। Sir really amazing journey with you. और मैं रिकमेंड करूँगी अपने जूनियर्स को भी कि VB sir जैसा कोई नहीं पढ़ा सकता। स्टार्टिंग में कभी कभी थोड़ी सी दिक्कत मुझे भी हुई थी कि कभी कभी ऐसा लगता था कि सब सर के ऊपर से जा रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन सर जब समझ में आया next level really sir love you a lot sir, thank you so much sir. और सर एक चीज़ और, आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हो हम स्टूडेंट से, आपको लगता है कि हम आपकी फैमिली हैं, हम आपके फ्रेंड्स हैं, लेकिन सर सर टीचिंग की जितनी आपकी तारीफ़ करें वो तो कम है ही है, लेकिन सर जो रियली ये मेरी दिल से है कि लेकिन सर जो आप इंसान हो, जिस लेवल के आप इंसान हो sir, I love your nature sir. आप एकदम मतलब आप जो भी बातें बोलते हो हमेशा लगता है कि आपका जो दिल है वो एकदम कांच की तरह साफ़ है सर। मुझे आपका नेचर सीरियसली सर, मुझे आपके नेचर बहुत ही बहुत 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 अच्छा लगता है सर, सीरियसली। आपका दिल मतलब आप इतना एक्सपेक्ट करते हो हम स्टूडेंट से और सर हम आपने नहीं कर पाते आपके आपके एक्सपेक्टेशंस को पूरा, तो आप बहुत हर्ट होते हो सर। सर ऐसा कोई टीचर नहीं होता जो अपने स्टूडेंट को इतना लगाव रखे जितना आप रखते हो। और सर आप जितनी भी बातें बोलते हो वो हमेशा सच निकलती हैं। और सर आपने हमेशा बड़े भाई की तरह हमको गाइड किया था। Thank you so much sir for being a part of my life. But sir really I love your nature. Thank you so much sir, love you lot.